सल्मान खान की भांजी अलीजे अग्नियोत्री फिल्म फरे से बॉल्यूड में डेब्यू कर रही है रिसंटली फरे फिल्म क्री स्क्रीनिंग रखी गई थी जा बॉल्यूड के तमाम सेलिब्रिटीज मौजुद रहे सलमान खान की भांजी की डेब्यू फिल्म फरे की स्क्रिनिंग में केटरिना कैफ सच धचकर पहुची थी केटरिना कैफ रेड कलर की वन साइडेड शोल्डर वाली ड्रेस में काफी गौडजियस लग रहे थी वही क्यारा अडवानी भी फरे की स्क्रीनिंग में पहुची थी फिल्म स्क्रीनिंग में क्यारा ने ब्रांडेड ब्ल्यू कलर का टर्टलनेक टॉप डेनिम के साथ केरी किया था क्यारा वाके ही इस ड्रेस में क्यूट लग रहे थी गौरी खान भी सलमान खान की भांजी की फिल्म फरे की स्क्रीनिंग का हिस्सा बनी स्क्रीनिंग पर गौरी खान ब्लैक शॉट टॉप और पैंड के साथ पीला कोट केरी करते हुए नजर आई पूजा हेगडे बेबी पिंग कलर की स्टाइलिश ड्रेस पहन कर अलीजय अगनियोतरी की फिल्म फरे की स्क्रीनिंग में पहुची इसके अलावा एक्टर रंदीप हुडा अपनी गल्फरेंड के साथ सलमान खान की भांजी की फिल्म फर्रे की स्क्रीनिंग में पहुचे थे रंदीप हुडा ने वाइट शर्ट के साथ क्रीम कोट और ब्लैक पैन पहना था रविना टंडन की बेटी राशा थडानी भी अलिजे अग्नियोतरी की फिल्म फर्रे की स्क्रीनिंग में पहुची थी रविना टंडन की बेटी ने ओफ शोल्डर टॉप के साथ ब्लैक पैन केरी किया था जिसमें वो काफी खुपसूरत लग रही थी सने दियोल भी बेटे करन दियोल के साथ सलमान खान प्रडक्शन की फिल्म फर्रे की स्क्रीनिंग का हिस्सा बने वही सलमान खान ओल ब्लैक लूक में फर्रे की स्क्रीनिंग में पहुचे थे तो अर्बास खान नेवी ब्लू सूट में पहुचे थे अर्बास के साथ उनकी बेहन अर्पिता खान और आयोश शर्मा भी फर्रे की स्क्रीनिंग में मौजुद रहे इस तरह ये स्क्रीनिंग वाके ही स्टार स्टडेट स्क्रीनिंग रही मुंबई से वेधिता प्रता अपने शननाओ